हलो दोस्तों स्वागता आपका हमारे चनल Coding India में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं hacker rank का एक और new problem solving का question इसमें हमारे पास होगा birthday cake candles में हमारे पास question यह दिया हुए है कि एक list है बचों का जिसमें हम करना है कि tallest कौन है और कितने हैं हमारे पास tallest number जैसे है digital às candy उसमें हमारे पास है 1 4 साल इक 1 ग एक साल का और जो सबसे बरहों है और कितनी है वह हैं दो तो हमने क्या करना हैmi हमने return कर देना है 2, वैसे ही अगर हम नीचे आते हैं, तो एक और sample input हम देखते हैं, तो एक 4 बचो की list है, और जो सबसे tallest है वो है 3, and उसमें से कितने है वो हमार पास 3, वो हमार पास 2, तो हमने क्या return कर देना है 2, तो चलिए अब हम अपना code लिखना start करते हैं, सबसे पहले हमन एक नाम का keyword है, तो वो लेगे तो वो problem कर सकता है, maximum, and किसका check करना हमने, candles का, तो हमने maximum check कर लिया है, and count नाम का variable बनाते हैं, क्योंकि हमने check करना है कि कितने हैं, तो for, i in, candles, और हमने check करना है कि अगर यह i, उस m के equal है, तो count को increase कर दो, m equals to i, then क्या करो, count plus equals to 1, and return कर दो, count को, and run code करके देख लेते हैं, कि हमारा सही चल रहा है, तो दोस्तो, sample test के 0 तो run हो गया है, and submit code को पर click करके देख लेते हैं, कि क्या हमारा output मिलकों से गया है, yes, तो दोस्तो, हमने यह solve कर लिया है, and congratulations का message भी आ गया है, तो दोस्तो, मिलते हैं, अगली वीडियो में, अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो please subscribe कर ले,